मेरे प्यारे बच्चे, जानता हूँ कि भीड़ में भी तुम खुद को अकेला महसूस करते हो आजकल, पर मैं ऐसे हालात तुम्हारे सामने रख देता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम ये समझ लो कि कोई हो ना हो, मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ। तुम लोगों के बीच अपनापन ढूंढना बंद करो, क्योंकि सबसे पहले और सबसे आखिर तक मैं ही तुम्हारा अपना बना रहूँगा। जब तुम अकेलापन महसूस करते हो तब तुम्हें मेरी लीला का अनुभव भी होता है, तो ये समझ जाया करो कि मैं तुम्हें ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं तुम्हारे साथ हूँ हमेशा, चाहे कोई हो ना हो। इसलिए खुद को कभी भी अकेला ना समझो। हमेशा खुद से ये कहते रहो कि मेरे बाबा मेरे साथ हैं, तो देखना तुम्हें कभी भी अकेलापन महसूस नहीं होगा। फिर चाहे जितनी देर बातें करनी है कर लो मुझसे। मुझे प्यार से तुम बातें करते हो तब बहुत अच्छा लगता है, डांटते हो तब भी अच्छा लगता है, और हक से अपना गुस्सा तुम मुझसे मुझ पर उतारते हो तब भी मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये तुम्हारा हक है बच्चे, तुम ये सब कर सकते हो मेरे साथ। तुम्हारा हर एक आंसू देखा है मैंने, कल भी तुम रो रहे थे, ये मैं जानता हूँ। रो लेने से मन हल्का हो जाता है, इसलिए कभी-कभार रो लेना अच्छी बात है, लेकिन हमेशा नहीं। माँ लक्ष्मी की कृपा तुम पर अब बहुत बरसेगी, ये मैं तुम्हें आज बता रहा हूँ, इसलिए निश्चिंत हो जाओ। तुम जिस तरह प्रयास कर रहे हो अपने जीवन में आगे बढ़ने का, बस वैसे ही करते रहो। खूब मेहनत करो जिस तरह तुम अभी कर रहे हो। हिम्मत न हारना, क्योंकि अब तुम्हारी मंजिल बहुत नज़दीक है। खुश रहो और खूब मुस्कुराओ। मेरा बहुत बहुत आशीर्वाद है तुम्हारे साथ।